नमस्कार आओ सीखो की इस वीडियो क्लास में आपका स्वागत है मैं हूँ केला शर्मा और आज हम फिर से एक बार सीख रहे हैं अंग्रेजी अक्षरों से निकलने वाली द्वनिया पिछले चार वीडियो में हमने अलग अलग अक्षरों को लेकर के उनसे निकलने वाली द्वनिया जानी और समझी अब बच ये आखरी पांच अक्षर और वो हैं V, W, X, Y और Z तो सबसे पहले लेते हैं बाइसवे अक्षर को जो है V V for when, V says work, V for victory आपने देखा होगा लोग कई बार ये निशान बताते हैं V for victory, victory आपने विजय जीत इसी V से बनता है village यानि गांव V I L L A G E, village V O T E, vote ये भी V से बनता है सबजियों के लिए अंग्रेजी में शब्द है vegetable और वो भी V से बनता है V E G E T A B L E, vegetable इस तरह से हम देखते हैं कि V से बनता है व पर यहां पर गौर कने लाएक चीज ये है कि V और W दोनों से ही व बनता है पर दोनों के व में अंतर है जो व से बनता है उसमें हमारा उच्चारण कुछ इस तरह से है V इसमें हमारा lower lip, upper teeth को टच करके बोलता है व जबकि W से जो द्वने उत्पर्न होती है उसमें हमको अपने ओठों को गोल करना पड़ता है और बोलना पड़ता है व यह आएगा W से और अगला अक्षर सन्योक से है W यह वर्णमाला का 23 व अक्षर है W और इससे बनता है व व वाच विंडू इन दोनों में आप देखिए W I N D O W विंडू W A T C H वाच इन सब से बनता है W अगला अक्षर है X जो की 24 वा अक्षर है और X से बनता है आधा क और स यानिए क्स यह द्वाने निकलती है जैसे बी ओ एक्स में हम देखें बॉक्स बी ओ से तो बॉब बना और आगे जो X से उससे बना आधा का और स यह हो गया बॉक्स एक्स से एक और ध्वानी निकलती है वो है जैसे जेरोक्स जेरोक्स एक इतना सुंदर उधारने जिसमें X से निकलने वाली दोनो ध्वानिया हम समझ सकते हैं X-E-R-O-X यह है इसकी स्पेलिंग और पहले वाला X बना रहा है ज और बाद वाला X बना रहा है आधा का और स यह है जेरोक्स यानि जेरोक्स कॉपी फोटो कॉपी जिसे हम आम तोर पर कहते हैं जेरोक्स अगला अक्षर है पचीसवा वो है Y और Y यू तो कॉंसोनेंट है पर इसे कभी-कभी सेमी वाउल भी कहा जाता है क्योंकि यह E की मात्रा लगाने का काम भी करता है और यह यग्य का भी बनाता है स्टोरी, हिस्ट्री इन सभी में Y की मात्रा लगाता है बाकी इससे अगर कोई कॉंसोनेंट की द्वानी निकलती है तो वह है यह यग्यवाला तो देखिए Y E L L O W येलो यानि पीला Y E S, Y E A R, Yard यानि वर्ष ये भी एक और मत्रों उधारन है Y से य बनने का सुन्दर उधारन अब हम आते हैं 26 और अंतिमक्षर की तरफ और वह है Z, American English में इसे Z भी कहा जाता है और यानि की Z का ही pronunciation Z होता है और इससे बनता है Z यानि यह बड़ा महत्रों का है जैसे हम देखें Zero, Z E R O, Zero, Z E B R A, Zebra, Z I P, Zip यानि जो चैन रहती है जिसे हम खोलते हैं बन करते है जिप इस तरह से Z से बनता है Z ए से लगा कर कि Z हम आए पर आज के वीडियो में हमने लिए थे पांच अक्षए सबसे पहला था V उससे बनता है व अगला अक्षर था W जिससे बनता है व इसमें हमें ओठ अपने गोल करने है X से बनेगा आधा क और स याने क्स और ज वाई से बनेगा य और वाई से ए की मातरा भी लगेगी Z से बनेगा ज इस तरह से A से Z सारे के सारे 26 अक्षर हमने लिए और उनसे उत्पन्न होने वाली ध्वनियों को हमने स्टड़ी किया आगे के वीडियो क्लासेस में हम आगे की चीज़ें सीखेंगे आज के लिए इतना ही नमस्ता